योह तो हेलोगी स्टूरेंस तो देखिये लास्ट लेक्चर में अपकी बोरोन फैमिली को कंप्लिट कर लिया था और उसमें यह ने बोरोन फैमिली के तिन इंप्पर्टेंट कंपाउंट के बारे में पढ़ा था टैस फिर्श वन इस बोरेक्स बोरिक एसिट एंड डाइब ठीक है बोरेक्स का फोर्मूला क्या होता है एने 2B4O7.10h2 उसका structure फोर्मूला क्या होता है एने 2B4O5OH4.8h2 ठीक है वह हमने देख लिया था ठीक है बोरेक्स का जो solution होता है water के साथ कैसा होता है nature, असेड है basic, ठीक है alkaline nature का होता है क्यों क्योंकि एने वच form होता है ठीक है यह भी important था जो आपको याद होना चाहिए इसके अलावा बोरेक्स का बीट भी form होता है जब बोरेक्स को heat करते हम तो सबसे पहले water of crystallization remove होता है उसके बाद और ज्यादा heat करने पर बोरेक्स बीट बनता है क्यों क्या होता है उसका composition आइन बी ओटू sodium बोरेट प्लस बीटू ओट्री यह आपको याद होना चाहिए जो क्या करता है आपका किसी भी transition metal के साथ में आपके color show करता है मतलब test की तरह है यूज में आता है आप transition metal को इससे पैचान सकते हो ठीक न वह इंपोर्टेंट चीज है इसके अलावा जो second आपका था वह क्या था बोरिक एसीड एस त्री बीओ त्री जिसे हम क्या बोलते हैं और्थो बोरिक एसीड भी बोला जाता है ठीक है यह भी पता होगी ठीक है इसके बाद जो आपका आता है वह था डाइब वोरिन भी टू एच इसका structure important होता है बी टू एच सिक्स 3C 2E टाइप का बोंड होता है आपका बनाना बोंड भी जिसे बोला जाता है ठीक है important होता है आपके bridge hydrogen इसमें रहते है दो ठीक है और आपके terminal hydrogen रहते हैं चार ठीक है जो एक ही plane में होते हैं आपके boron के साथ में important था टाइग्राम भी important था इसका structure और preparation भी इंपोर्टेंट थी इसकी जो reaction थी के साथ वह भी इंपोर्टेंड था ठीक अब एक्सेस Ammonia लेलो तो आपका बनता है जिसे हम क्या बोलते हैं इन अर्गनिक ठीक है और अगर आप वन इसमी calculate लेलो तो इन अर्गनिक बैंजीन मनता है ठीक है person कैंडेक जीन ठीक है बोरा जीन बैंजीन ठीक है तो एक होता है बोरा जोन वो अलग होता है ठीक है ना तो confusion नहीं create करना है ठीक है तो यह सब आपकी important reactions थी compound की I hope आप लोगों को याद होगी अभी भी ठीक है तो अब हम next start करते हैं हमारी family carbon family के बारे में 14th group ठीक है तो देखिए आपकी जो next family है that is carbon family group 14 carbon family carbon family के अगर हम बात करें तो इसमें आपके कौन-कौन से आपके elements आते हैं ठीक है ना देखिए carbon family जो start होती है वो carbon से start होती है carbon, silicon, germanium, tin और lead यह आपके main 5 elements होते हैं ठीक है यहाँ पर जो silicon होता है silicon के बारे में अगर हम बात करें इनका electronic configuration क्या होता है आपको ध्यान होना चीज़ जैसे carbon का atomic number होता है 6 तो 1-2, 2-2, 2-P, 2 ठीक है carbon हो गया इसके लावाज हम silicon की बात करें तो silicon जो होता है most abundant element होता है आपका earth crust पे after oxygen ठीक है ना तो हम लिख सकते हैं इसकी एक property है most abundant element most abundant element on earth crust on earth crust after oxygen ठीक है तो यह important property है कभी कभी पूछ ले हो सकता है ठीक है इसके लावा अगर हम बात करें यह तो जो दोनों टाइप के होते हैं आपके यह होते हैं आपके non-metals क्या होते हैं आपके non-metal ठीक है जर्मेनियों होता है आपका metalloids ठीक है और यह दोनों आपके metals ठीक है यह चीज भी आपको ध्यान रखनी है ठीक है इसके लावा एसन का एक और होता है एक important और होता है वह क्या होता है पाइसनोहुटू ठीक है जिसे हम क्या बोलते हैं टिन स्टोन इसका एक नाम और होता है आपको यहाद हो आएकन केसी पर या होता है कैसी पर या ठीक है नटेकर है ठीक है इसके अलावा लेड का भी एक इंपोर्टेंट और होता है क्या होता है वह पीवीएस क्या होता है पीवीएस जिसे हम क्या बोलते हैं गेले ना ठीक ना थोड़ी थोड़ी से बैसिक इंफोर्मेशन है जो आपको याद होनी चाहिए ठीक है अगर हम साइज का ओडर देखें टॉप टू बोटम जाने पर साइज क्या हो रही है अगर हम जाएं तो आपकी जो अटोमिक साइज होगी अटोमिक साइज वह क्या होती है यहां पर थोड़ा से दिख्क्यत आ जाता है लेंटफेद कॉंट्रेक्षन लग जाता है एसन और पीबी में तो पीबी की साइज जो बड़ी होना चीए थोड़ी सी छोटी हो जाती है किससे एसन से यह मैं आपको बहले बता चुका हम यह सब फेमिली में अप्लाई होता है ठीक है ना लास्ट वाला जो एटम होता है वो होना चीए बड़ा लेकिन क्या हो जाता है छोटा हो जाता है लेंद्टेनोट कोंटरेक्शन की वेज़े से इसी वेज़े से इसकी जो आयोनाइशन एनर्जी होती है अगर हम बात करें तो चोटी मोटी एक दो केरेक्टरिस्टिक्स होती है जो आपकी इंपोर्टिंड होती है ठीक है तो आपकी इसमें फिजिकल प्रोपर्टीज भी आ गई है ठीक है अटोमिक साइज अइनर्जी इसके लबाब एलेक्ट्रो नेगटिविटी वड़ती है यही इनका ओडर रहता ह जो आपको द्यान रहना है ठीक है इसे एक बार नॉट कर लीजे फिर हम पढ़ता है आपके किसके बारे में कर आक या केमिकल कोन और इसी कि user गंट ह venir अगर हम बात करें प्रोपर्टीश में हम सबसे पहले देखते है इनकी oxidation states, इनकी जो generally oxidation state होती है वो आपकी plus 4 और plus 2 ही होती है ठीक है ना, important होती है तो हम कहा सकते हैं आपकी chemical reactivity and oxidation state आप heading डाल के लिख सकते हो chemical reactivity and oxidation state oxidation oxidation state तो generally इनकी जो oxidation state होती है वो आपकी plus 4 और plus 2 होती है ठीक है ना तो हम क्या कह सकते हैं generally these elements show plus 4 and plus 2 oxidation state ठीक है आपको पता है प्लस 4 उपर वाली ज्यादा वाली उपर वाली आपके उपर वाले metals के लिए ठीक है ना जो भी आपके elements है और नीचे वाली लोवर के लिए ठीक है ना ये चीज़ आपको ध्यान रखनी जी क्योंकि क्योंकि इनाट पेर इफेक्ट लगता है ठीक है तो उपर वाले के लिए ज्यादा वाली और नीचे वाले के लिए कम वाली oxidation state क्या होती है stable होती है ठीक है अब अगर हम बात करें carbon की तो carbon जो होता है plus 4 oxidation state शो नहीं करता है ठीक है plus 4 का मतलब है चार electron lose करना carbon का size पहले ही छोटा है एक electron निकालेगा फिर दूसरा फिर तीसरा फिर चोथा चार नहीं निकाल पाएगा ठीक है इसी लिए इसकी जो carbon प्लस फोर होता है यह बनता ही नहीं है c4 plus is not form क्यों नहीं बनता है because because of high ionization energy because of high ionization energy means आपका i1 plus i2 plus i3 plus i4 मतलब एक निकालना फिर दूसरा i2 फिर तीसरा i3 फिर चोथा i4 तो यह जो energy होती है बहुत ज्यादा होती ठीक है इसलिए carbon कभी भी प्लस फोर oxidation नंबर शो नहीं करता है ठीक है इसके लावा चार electron लेना भी important वह नहीं है इसके लिए possible क्योंकि size पहले छोटा है एक electron लिया पर दूसरा तीसरा चोथा नहीं ले सकता है ठीक है इसलिए हम कह सकते हैं c 4- is also not form also not form by carbon ठीक है तो generally यह क्या करता है आपके covalent bond बनाता है कौन से covalent bond क्योंकि covalent bond क्या होते है शेरिंग से बनते हैं आपको ना तो electron देना है ना लेना है मतलब ना तो gain करना है ना lose करना है शेरिंग करनी है तो शेरिंग की वज़े से आपके carbon bonding की प्रोसेस में participate करता है ठीक है ना not form by carbon so हम लिख सकते है generally कार्बन मैक्स कोवलेंट बन कोवलेंट बन फॉर्म करता है यह बाइशेरिंग ओफ एलेक्ट्रोंस बाइशेरिंग ओफ एलेक्ट्रोंस वह इसके लिए इजी बढ़ता है ठीक है ना तो यह इंपोर्टेंट होगी रियक्शन आपकी carbon के लिए ठीक है अब अगर लेट की बात करें मैंने आपको पहले भी बताया था लेट के लिए लेट के लिए प्लस फॉर ओक्सिडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल है या प्लस टू प्लस टू क्यों इनट पैरिफेक्ट बिल्कुल सही ठीक है ना तो हम लेख सकते हैं प्लस टू प्लस टू प्लस दो दू डू अव्रिट प्लस टू दू डू अब इनट पैर एफेक्ट बिल्कुल सही ठीक है यही अए नट पैर इफेक्ट तो जनरली आपकी यही मेन रीक्शन होती है oxidation state में आपकी और नॉर्मल देखा जाए तो प्लस फॉर प्लस टू रहता है अपर वाले प्लस फॉर शो करेंगे और नीचे वाले प्लस टू शो करेंगे ठीक ना तो यह इन्हें आप नोट कीजिए फिर हम इसके बाद पढ़ते हैं आपकी रीक्षेन होती है ठीक एक बार आप इसे नोट की जी अब आपकी अक्सीजन के साथ तो सभी क्टांट होते हैं वह औक सीजन पर साथ रीक्ष्चन शो करते हैं और आपके दो टाइप के, MO और MO2, ठीक है, एक होता है Mono Oxide और एक होता है Dioxide, ठीक है, तो आपका जो Second Reaction है, that is, Reaction with, आप क्या बोलोगे, Reaction with Air, ठीक है, या फिर O2, ठीक है, अगर हम बात करें तो, तो हम क्या लिख सकते हैं, इसमें, कि All the Elements, All the Elements Reacts With Oxygen Or with O2 And form And form Ammo And Ammo2 Type of Oxides Ammo आपका Mono Oxide है, और यह आपका Dioxide होता है, ठीक है, एक तो चीज यह थी, जो important थी, ठीक है, इसके लावा अगर हम बात करें, आपकी SiO की, किसकी SiO, तो SiO जो होता है, आपका form होता है, by reduction of SiO2, ठीक है, ना, तो हम लिख सकते है, SiO, इस form, एक तो यह High Temperature बनता है, ठीक है ठीक है, तो हम क्या लिख सकते है, SiO is, जो आपका SiO होता है, एक तो यह High Temperature बनता है, ठीक है ना, और reduction की द्वारा बनता है, आपके SiO2 से, ठीक है ना, तो हम क्या लिख सकते है, SiO is exist, at only high temperature, at only high temperature, and make by reduction, of, make by, reduction of SiO2, by Si, Si, Si के द्वारा इसका reduction करवाय जाता है, अगर आप SiO2 का reduction करवाये, SiO से, तो आपके SiO foam होता है, ठीक है ना, तो यह भी एक important reactions होती है, ठीक है, तो Oxide बनता है, ठीक है, Mono Oxide और Dioxide, SiO हो गया, इसके लाब आगर हम इनके Nature की बात करें, कि इनका Nature क्या होत होता है, तो आपके अगर हम बात करें, Si, O2, GEO2, ठीक है, यह फिर, जीइओ, यह क्या होता है, आपके Nature में Acidic होते है, क्या होते हैं, आपके, Acidic, ठीक है, इसके लाब हम बात करें, SiO की, यह होता है, आपका Neutral, क्यों से होता है, Neutral CO के अलावा एक-दो compound और होते हैं like NO को जो इसमें नहीं इस फेमिली में नहीं बठ होते हैं तो CO के साथ NO N2O यह क्या होते हैं आपके neutral होते हैं इसके लबावा मैंने आपको बताया था MTP में बेसन गाल जीप पर ठीक है आपको याद होगा मतलब पीबी और एसन एन पीबी यह चीज बहुत जगह आपके काम आएगी इन और इनिक में ठीक है ना तो यह क्या होंगे आपके एंफोटरिक होंगे लिए कला 아닌 के जो भी ऑकसाइट बनाँ में कि आपके नेचर में ठीक है इसने नौट कीजिए फिर आगे की रिएक्षिन पढ़ते हैं ठीक है एक बार आप इसनोट कीजिए ओक है अगर हम पड़ें इन की रियक्शन विध आपकी जो नेक्स्ट डीक्शन रिएक्शन हें वा प पढ़े हैं reaction with water के साथ क्या reaction ही उस्भरते तो पहली बात तो ये ही नॉर्मल टेम्पेरिचर पर तो ये ineffective रहतेज ठीक है वाट के साथ रेक्षेड उस्भर करेंगे तो क्या लेक सकते है at normal temperature at normal temperature all are at normal temperature all are unaffected by water water के साथ reaction show नहीं करेंगे लेकिन अगर steam हो ठीक ना तब वहाँ ये reaction करेंगे तो हम क्या लिख सकते हैं on reaction with steam, on reaction with steam, all forms oxides, oxides form करते हैं, all form oxides and releases H2 gas, H2 gas को release करते हैं, जैसे आपने reaction पड़ी होगी, steam को अगर आप pass करो, red hot carbon या coke के उपर, ठीक है, तो हम क्या लेख सकते हैं, on passing steam over red hot carbon या coke, तो क्या होता है, carbon जो होता है solid, जब H2 liquid के साथ reaction करेगा, ठीक है, तो क्या होगा आपका, एक तो H2 gas बनती है, और साथ में बनता है CO, CO plus H2, ठीक है न, यह एक important compound होता है, जिसे हम बोलते हैं, syngase, क्या बोलते हैं हम इसे, syngase, या synthetic gas भी इसे बोला जाता है, ठीक है, या फिर इसे, water gas भी बोला जाता है, जिसका आगे further use होता है, आपका methanol के formation में, ठीक है न, जो important होती है, syngase या फिर इसे हम क्या बोलते है, water gas बोलते है, ठीक है, carbon, यह के वल, steam स्टीम के साथ ही वर्क करेगी ठीक है इसके बाद अगर हम बात करें लेट की अगर हम बात करें ठीक है ना अगर लेट होगा वह जब स्टीम के साथ रियक्शन करेगा ठीक है या फिर अगर हम एसन की बात करें ठीक है लेट से पहले आपका एसन आएगा अगर एसन की बात करे तो यह ना तो यह भी इंपोर्टेन चीज होती है जो आपको ध्यान रखनी है ठीक है ना वैसे जो आपका लेड होता है वह अनफेक्टेड होता है में अधिक मात्रा में है तब आपका लेड रिएक्शन शो करता है ठीक है तो एक बार आप इसे नोट कीजिए फिर में उसके बारे में भी आपको बता देता हूँ कि अब अगर हम बात करें किसके लिए लेड के लिए तो हम क्या लिख सकते हैं लेड ये जंदली one affected by water but if water contains some dissolved oxygen then it reacts then it reacts with water and this process with water and and form TB OH hold twice and this process is known as plumbosolvese plumbosolvese इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं plumbosolvese ठीक है तो यह एक important reaction होती है जो आपको ध्यान रखती है जैसे आपका PBA किसके साथ reaction करेगा आपके H2 में और O2 के साथ तो आपका formation होगा TB OH hold twice plus H2 gas ठीक है आप इसको balance कर सकते हो ठीक है तो यह एक important reaction होती है TB की की जनरली तो अनफेक्टेड होता है अगर कुछ डिजॉल्व oxygen ज्यादा है उसमें water में तो एक reaction शो करता है और इस process को हम बोलते है plumbosolvese ठीक है तो यह important reaction होती है आपकी यह थर्ड नंबर की reaction है ठीक है इसको note कीजिए फिर हम पढ़ते हैं इसके fourth reaction ठीक है एक बार इससी note कीजिए ओके तो आइधिंग आप लोगों ने note कर दिया होगा अब हम पढ़ते हैं इनके reaction with आपकी हेलोजन यह फिर इसको हम क्या बोलते है है लाइट्स है तो हम क्या कर सकते हैं देफोर्म देफोर्म है लाइट्स ओफ टाइप mx2 and mx4 दोनों टाइप के आपके हेलाइट्स का फोर्मेशन करते है ठीक है इनमें आपका snf4 and pbf4 यह जो दोनों होते हैं यह आपके नेचर में कैसे होते हैं आयोनिक और आयोनिक इन नेचर and rest all are covalent in nature covalent in nature बाकी क्या होते हैं सब आपके covalent होते हैं बाकी बस यह आपके क्या होते हैं नेचर में आयोनिक होते हैं विद कि sp3 hybridization को अब के sp3 hybridization इनमें में मैंनली होता है ठीक है तो यह important reaction होती है आपकी हेलोजन के साथ जो हैलाइट होते हैं उनके साथ ठीक है इसके लाब अगर एक और बात करें कि तो मैंने आपको बताया है था इनरड्प् lavender effect में कि आपका अगर पीभी एक्स टू होता है आगा मोर स्टेबल होता है क्यों क्योंकि इसमें अफ्र प्लस टू स्टेट में रहताँ ए हुसे सब्णा ना तो हैं क्या लिख सकते हैं कि पी भीए प्रह जो होते हैं क्या होते हैं आपके नेचर में मोर्ण स्टेबल होते हैं पीबी एक्स फोर देटो कि इन पेर एफट्ट कर्रेक्ट एन पेटछे कि यह आपकी कुछ है झालि यह हम देख सकते हैं कि PBX2 जो होता है आपका more stable होता है तो यह हमारी चार reactions थी एक तो सबसे पहले हमने oxidation state देखा ठीक है उसके बाद reaction with air देखी ठीक है उसके बाद हमने हैलोजन के साथ भी इसकी reaction देखी और water के साथ थी ठीक है तो यह चार टाइप की reaction होती है इसकी इन्हें आप नोट कीजिए फिर हम पढ़ते हैं आपके एलोट्रोप्स ऑफ कार्वन के बारे में कि कार्वन के कौन-कौन से एलोट्रोप्स होते हैं आई थिंग आप लोगों को पता होगा कितने टाइप के होते हैं ठीक है और दूसरे भी टाइप की फुल्री कि अब हम पढ़ते हैं एलोट्रोप्स ऑफ कार्वन के जो एलोट्रोप्स होते हैं वो दो टाइप के होते हैं ठीक है अगर हम बात करें तो है एलोट्रोप्स ऑफ कार्वन कि एलोट्रोप्स ऑफ कार्वन कि कार्वन के जो एलोट्रोप्स होते हैं यह मेंडली दो टाइप क होते हैंपके एक तो होते हैं क्रिश्टिलाइन वे पॉरं questa है क्रिश्टिलाइट लइंड फ्रेल पर संधर्व अ क्रिश्टिलाइन इस अई धे अई और एग होते हैं आपके जो श्रेमेर फर सेलो टोप्स Amorphous Allotropes ठीक है ना ये दो में आपके Allotropes होते हैं ठीक है ना अगर हम Crystalline Allotropes की बात करें तो Crystalline Allotropes में आपके आते हैं Diamond, Graphite and Fulrine ठीक है Amorphous Allotropes की अगर हम बात करें तो इसमें आते हैं आपके Lamp Black ठीक है या फिर आपका चार कूल ये आपके Amorphous Allotropes में आते हैं लेकिन हम इन तीन Graphite की ये जो हैं आपके Crystalline Allotropes इनके बारे में पढ़ेंगे ठीक है न क्यूंकि हमारे syllabus में यही है ठीक है तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे आपके Crystalline Allotropes में Diamond के बारे में ठीक है ओके इसे आप नोट कर लिजिए देखिए अब हम सबसे पहले क्या पढ़ता है Diamond के बारे में Diamond के बारे में आप सबको पता ही होगा कि Diamond कैसा होता है कैसा होता है कि इसमें एवरी कार्बन एटम जो होता है वो दूसरे कार्बन एटम के साथ बोंडिंग शो करता है ठीक है मतलब एक भी आपका कार्बन फ्री नहीं रहता है ठीक है और यह इसका structure होता है तो हम क्या लिख सकते हैं में, each carbon atom, each carbon atom is attached with or connect with, attached with another carbon atom, another carbon atom in tetrahedral manner. in tetrahydral manner in tetrahydral manner थीक है न इसलिये ये क्या होते है are bad conductor of electricity भी होते हैं थीक है न इसकी अगर हम structure की बात करें कि Nic, carbon की structure क्या होती है Like this थीक है na, tetrahydral structure होता है, ये फिर किसी और carbon के साथ कि फिर किसी और कार्वन के साथ यह किसी और कार्वन के साथ ठीक है फिर यह वाला किसी और कार्वन के साथ यहां इस तरीके से आपके जो है यह चलते जाएंगे चलते जाएंगे लार्ज नेटवर्क होता जाएगा ठीक है यह इस टाइप का होता है आपका लार्ज नेटवर् सब्und होते हैं ठीक है आपको ध्यान रखना है ठीक है इस कार्बेन इस विद अन्हादर कार्बेन हम एट्रफिटरा चेट्राइड्टर मैना और कि स्पॉर्म है लार्ज नेटवर्क है लार्ज नेटवर्क है कि को ओवलेंट बॉंडड थीक न यह चीज आपको धियान रखनी यह तो था इसका नॉर्मल इस ट्रक्चर अब अगर एक्शूल इस ट्रक्चर देखा जाएं तो वह होता है आपका डायमेंड का स्ट्रक्चर एफसी सी टाइप का ठीक ना एक बार आप इसे नोट कीजे फिर में वह आपको इससे नोट कीजिए ओके देखिए अब हम इसके जो एफसी सी स्ट्रक्चर होता है वह क्यासा होता है वह देखते हैं ठीके ना मेनली जो इसका जो स्ट्रक्चर होता है वैसे यह तो टेट्राइडल बता देते हैं ठीके ना देकिन अगर हम में स्ट्रक्चर देखें इसका कि में स्ट्रक् है स्क्राइब है स्थ्टी है सीज्ट लेटीस ऐसी सी मीन्स फेज सेंटर क्यूबिक कुम्सा साथ सेंटर क्यूबिक ऑफेज और चेंटर को क्यूबिक थिक यह आप 12 यह क्लास में पढ़ोगे अगर आप 11 घॉ तो यह आप 12 क्रिश्टल स्ट्रक्चर जो होता है उसमें एप सी सी लेटिस होता है और यह जो एप सी सी लेटिस होता है यह बनता कि से आपके कार्बन एटम से तो हम क्या लिख सकते हैं in F C C LATIS OSER इंक युशन इंद इंस स्थेंग इंद इन इंद विख सी सी लेटिस विख can इच कार्बन एटम इच कार्बन एटम ऑक्यूपाई अल्टरनेट आपका टेट्राइडल वोईड टेट्राइडल वोईड वोईड वोग्यूपाई करता है अच्छे समझ में आएगा यह आपका लेटिस होता है ठीक है यह वो आपका क्रिस्टल लेटिस में क्या है आपके हर एक और पर आपकी कार्बन एटम रहेंगे एक एक तो उनके उपर यह जितने वी कॉर्णर्स हैं कि सब्पे क्या है आपका कार्बन एटम है कि यह जितने भी कोर्णर से सब्पे आपके कार्बन एटम है ठीक है ठीक है या नहीं आएगा सब आपके क्या है carbon atoms के सटीक है इसके लावा फेस के ऊपर यह आपका Q का फेस एक Q के छे फेस होते हैं ठीक है न वहाँ पर भी carbon atom रहेगा यह ओपर वाला फेस यह नीचे वाला यह लेफ्ट वाला यह राइट वाला यह फ्रंट वाला और यह बेक वाला इस तरह आपके छह फेस रहते हैं आठ तो कोर्णर हो गए छह फेस हो गए इसके लावा जो इच कार्बन एटम होता है अब देखें टेट्रहेटरल वोईड को अब देखें इसे हम बोलते हैं बोडी डाइगनल क्या बोलते हम बोडी डाइगनल और बोडी डाइगनल पर आपके दो टेट्राइडल वोईड होते हैं कितने दो ठीक है ना यहां पर आपके दो टेट्राइडल वोईड होते हैं एक इस तरफ रहेगा और एक आपका इस तरफ रहेगा यह होते हैं आपके carbon atom ठीक है ना तो हम लिख सकते हैं इन कि इच बोडी डाइगनल और देर इस कि तू टेट्राहेड्रल वोइट्स तेट्राहेड्रल वोइट्स एक बोडी डाइगनल पर आपके दो टेट्राहेडल रहेंगे और इस तरह है वन टू थ्री और फॉर मतलब एक आपके क्यूब में चार आपके बोडी डाइगनल होते हैं उनके उपड़ आठ टेट्राहेड्रल वोइट्स होते हैं बट जो कारवन होता है वह उक्यूपाई करता है अल्टरनेट मतलब दो में से एक मतलब हम कह सकते हैं हाफ मतलब अगर आपके पास आठ है टेट्राहेडल वोड़ तो वह चार को यह उक्यूपाई करता है ठीक है ना जैसे आपका यह एक एक तो यहां पर हो गया ठीक है अगर हम बात करें इसकी एक यूनिट में इसकी एक unit में कितने number of carbon atoms है, तो आप मोझे बताइए, number of carbon atoms, number of carbon atoms, number of carbon atoms in one unit, अगर मैं आपको one unit में पूछूँ, जो एक latest की one unit है, उसमें कितने number of carbon atoms है, तो देखिए, आठ तो आपके corners पे हैं, corners पे कितने आपके, 8 हैं, और हर एक जो atom होता है, वो contribute करता है, 1 by 8, तो यहाँ पे हो गया, 1 by 8, multiply, तो आपके पास 1 atom तो corner पे हो गया, ठीक है, इसके बाद, face के उपर, 6 faces होती है, और उसका जो contribution होता है, वो 1 by 2 होता है, तो 3 atom, ठीक है, इसके अलाओ body diagonal वाले जो carbon है, वो तो cube के अंदर ही है, तो वो तो complete आपके count होंगे, तो tetrahedral voids वाले जो carbon है, वो कितने आपके 4 atoms, मतलब 4 atoms, तो आपके अगर हम total atoms की बात करें, तो आपके total atoms कितने होंगे, 8 atoms, मतलब एक cube में, एक unit में आपके carbon के 8 atoms होते हैं, कितने 8 atoms होते हैं, ठीक है ना, तो यह इसका अगर main structure देखा जाए, diamond का, तो इस type का होता है, tetrahedral, जहां पर एक carbon, जैसे यह carbon है, यह चार carbon के साथ, बोन शो करता है, जैसे, एक तो यह carbon के साथ, ठीक है, एक second इसके साथ, एक third इसके साथ, और एक fourth इसके साथ, तो इस तरह यह, एक tetrahedral की form में, carbon बनाता है, ठीक है, इसका structure इस type का रहता है, ठीक है, तो यह important होता है, यह चीज़ आपको ध्यान रखने है, ठीक है, इसके लाबा, एक और चीज़ जो important है, वो क्या थी आपकी, I think यह आप लें, लोट कर लिया होगा, face centered cubic, ठीक है, अगर हम यहीं, बात करें, कि जो diamond होता है, उसमें, कोई भी electron free नहीं रहता है, मतलब, चारो bond बने हुए रहता है, इसका मतलब, यह bad conductor of electricity होता है, तो हम point बना के लिख सकते हैं, diamond, diamond is a bad conductor, of electricity, of electricity, of electricity, but, जो diamond होता है, heat conductivity जो होती है, इसकी better होती है, किस से, graphite से, यह important चीज़ है, but, it is a better heat conductor, than graphite, ठीक है, ना, तो यह रहता है, तो यह रहता है, यह important है, आपको याद रखना है, ठीक है, यह चीज़ important है, generally, bad conductor होता है, electricity का, ठीक है, तो लोग क्या करते हैं, और, बेटर करता है, graphite से, ठीक है, तो यह important चीज़ है, जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, यह होता है, आपका पहला allotropes, कौन सा, graphite, ठीक है, तो आज हमने अपनी carbon family start की है, और हमने इसकी physical properties और chemical properties इसकी देखी, reactions देखी, oxidation state देखी, reaction with air देखी, water देखी, ठीक है न, highlights की reaction देखी, एलोजन के साथ, और last में अभी हमने start किया है, आपके allotropes of carbon, ठीक है, तो हमने पहला allotropes complete कर लिया है, जो है आपका diamond, ठीक है, आज की lecture को हम यहीं finish करेंगे, और next lecture में हम इसके, और जो भी allotropes है, उनके बारे में पढ़ेंगे, तो मिलते हैं next lecture, thank you.